बार्टी एंता पार्टी की जीत नहीं है यह हमारी जीत है और जितनी मजबूती के साथ हम बार्टी एंता पार्टी को वोट करेंगे पार्टी के मंच से भाजपा को बोट देने की अपील का बीडियो वाइरल चुनावी जन्सभा को संबोधित करते समय सपा नेता ने मांगे भाजपा के लिए बोट वीडियो देख लोग दे रहे हैं बर-बर प्तिकरिया हैं आप भी दें अपनी राएं तो दोस्तों ख़वर जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को मैं करें इस खवर को लाइक करें शेर करें कमेंट करें और देखते रहें यू किशेता नेता समाजवादी पार्टी के एक नीता ने चुनावी जनसभा को सम्भोदित करते हुए भरे मंच से अपने पार्टी के वजाए भार्ती जनता पार्टी को बोड देने की अपनी इसा जिसका वीडियो सोसल मीडिया पर वाइरल हो गया और लोग नाना पिरकार की प्रतिकरियाएं दे रहे हैं वाइरल वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि नेता जी जनसवा को संबोधित कर रहे हैं और भाजपा पर हमला बोलने के बजाए उसी को बोर्ड मांगने की अपील कर रहे हैं दरसल इस वीडियो को अंशुल सिंग ने ट्वीटर पर शेयर किया और उन्होंने लिखा है कि साब दानी हटी दुरगटना घटी ये वीडियो उत्तर परदेश के जनपत बरेली के कस्बा बहेडी का बताया जा रहा है ट्वीटर पर खूब प्रतिक्रियाएं आ रहे हैं जैसे पप्पू नाम के ट्वीटर हैंडल से लिखा गया है कि भाजपा का खौफ कुछ ज्यादा है तो बिनीता सिंग ने लिखा है कि ये अभी हाल में भाजपा छोड़ कर आए हैं तब ही बिचारे भूल नहीं पा रहे हैं और धीरज मिश्रा ने लिखा है जब दूसरी पाइटी में लोग आते हैं तब अपनी पुरानी पाइटी के बारे में ऐसा ही बोलते नदर आते हैं ये पहला मौका नहीं है जब किसी सभा को नेतान की जुबान फिसली हो जबकि हाल ही में मीडिया से बात करते हुए सभा के परदेश अद्यक्ष ने कहा था की बीजेपी और कांग्रेस ने किसानों को तबा कर दिया है उसी दोरान वह अखलेश यादब को किसानों के खिलाब बताते हुए कहने लगे कि हमारे नेताने किसानों को बरबात कर दिया है ये आप सब जानते हैं कि उत्तर परदेश बिदान सभा की तैयारिया जोरों पर चल रही है अपनी पारिटी को मजबूत करने के लिए सपा मुख्या अखलेश यादबी जन सवाओं के जरिये जनता के बीच जा रहे हैं और महंगाई पेट्रोल डीजल की बरती कीवतों किसानों पर हो रहे है अत्याचा निरंतर भाजपा सरकार को घेर रहे है खैर वाइरल वीडियो खूब चर्चाओं में है आपकी क्या रहा है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहें यूपी चत्तंगी क्योंकि हम जल्द लोटेंगे किसी दूसरी ख़वर के साथ तब तक यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें इस ख़वर को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और देखते रहें यूपी चत्तंगी हम फिर मिलते हैं कहीं किसी और वीडियो में किसी और समझचा को लेकर किसी और खबर के जाद तब तक के लिए मैं आपका दोस्त इर्शाद अली जैहन